Hello friends, आज मैं आपको Peninsula ये Train to Busan मूवी का Part 2 explain करने वाला हूँ अगर आपने Train to Busan ये मूवी देखी नहीं है, फिर भी आप इस मूवी को देख सकते हैं क्योंकि इनकी दो स्टोरी लाइन है, ये अलग-अलग है इनका जो यूनिवर्स है, ये ही सेम है Train to Busan में जो सब हुआ था, ये आपको यहाँ पता चल जाता है ये एक जॉंबी एपोकलिप्टिक मूवी है और बहुत ही तगडी थिलर है मूवी का स्टार्ट में कोई स्पोईलर नहीं देना है, तो चलिए शुरू कर दे मूवी स्टार्ट होती है और में पता चलता है कि कोरिया में जॉंबी का आउटब्रेक हो चुका है वायरस जो लोगो को जॉंबी में कनवर्ट कर रहा था, वो फेल चुका है मूवी के फर्स्ट में हमें एक जॉंबी दिखता है इसके बाद नेक सिन में हमें दिखता है कि जॉंग सुन अपने गाड़ी में है ये मिल्टरी में होता है अपनी सिस्टर, अपनी ब्रदर इनला और सिस्टर का चुसान है इन सब को लेकर वो कार में जा रहा होता है ये सब अब शिप्स की तरफ बढ़ रहे है ये अब कोरिया से निकल कर चापान जाने वाले है इनने बचने का यही एक जरिया है एक जगा पर जब कार स्लोडाउन हो जाती है वहाँ इने एक फैमिली दिखती है यहाँ फादर, मदर और उनकी बेटी होती है जॉंग सुच जब फादर को देखता है तो उसकी नेक से प्लड आ रहा होता है यह जॉंगी में कभी भी बदल सकता है तो इसलिए इस फैमिली को हेल्प नहीं करता मदर बोलती है कि सिर्फ मेरे बच्ची को ले कर जाओ पर यह भी रिस्क लेने के लिए वो रेडी नहीं होते अब हमें एक न्यूस दिखाई जाती है और इसमें हमें सब इन्फॉर्मेशन दी जाती है बुसान की एक फैक्टरी में से ही वाइरस निकला था और उसके बाद बहुत ही फासली यह स्प्रेड हो गया है कोरिया में हर जगा पर यह है पर पेलिन्सुना में नहीं है जान सुख पेलिन्सुना में ही जा रहा था कोरियन गवर्मेंट पूरी तरह से थबा हो चुकी है बुसान का जो इंसिडन्ट था अब उसे चार साल गुजर चुकी है अब हमें दीखता है कि जांग सुन अपनी फैमिली के साथ शीप में पहुच चुका है यहाँ पहुचने के बाद वो जापान जाने वाले थे पर उसके सुपिरियर्स उसे बुला लेते है उससे कहते है कि अब वो हॉंग कॉंग जाएंगे जापान में भी जो हाला थे यही भी खराब होते जा रहे है जब जापान में जापान में पहुच चुका है जांग सुक का ब्रदरीन लौ भी वहात है और उससे कहता है कि हमें उन्हें बचाना चाहिए कुछ ना कुछ तो हम कर सकते है जांग सुक नहीं मानता क्योंकि सब जो भायरे से पूरी शिप पर फैल सकता है इस इंसिडेंट को अब चार साल गुजर चुके है जांग सुक के साथ उसका ब्रदरीन लौ भी रहता है यह दोनों फिर गैंग के बॉस के पास आते है यह और भी 3-4 लोग होते है गैंग का बॉस फिर इन्हें एक काम देता है वो कहता है तो यह पेनिन सुना फिर से जाना पड़ेगा ये कहते हैं कि क्या हम पागल है कि हम जॉंबी से मिलने फिर से जाएंगे ये फिर उनुने समझाता है ये कहते है कि हमारे बहुत सारे पैसे वहाँ है एक ट्रग में इनके 20 मिलिन डॉलर्स है ये और भी एलाबीरेट करता है और कहता है अगर तुम रात में गए तो जॉंबी को कुछ दिखनी पाता वो सिर्फ थोड़ा सा सुन सकते तुम जल्दी से वहाँ जाओगे और वहाँ से वहाँ अपस आजाओगे इस काम के लिए उन्हें वो इन पैसो में से 50% देने वाला होता है हर एक को 2.5 मिलें डॉलर साने वाले होते है यह जो पैसो का ट्रक है यह एक ब्रीज पर होता है जो सब प्लान है यानि कि कैसे कोस्ट गार्ड को जलावा देकर वहाँ पहुच जाएंगे यह सब इनको यह बताता है इसके बाद हमें दिखता है कि जौंग सुक और उसका ब्रदर इनला इस पर डिसकस कर रहे है जौंग सुक को वहाँ फिर से वापस नहीं जाना पर इसका ब्रदर इनला इसके लिए एक्साइडेड है इनको जो फाइनसल सिचुएशन है यह बहुत ही खराब है जो होंग कोंग की गवर्मेंट है यहने रेफ्यूजी स्टेटस उनाने नहीं दिया है यानि कि illegal वो यहां रह रह रहे है अगर इनके पास अच्छे से पैसे आ गए तो इस सही तरीके से जी सकते है brother-in-law chungsk को इस समझा रहा दा है पर यह समझ नहीं रहा दा chungsk केता है कि का तुम पागल हो वहाँ फिर से जानना चाते हो brother-in-law केता है कि तुमारे लوجिक तुम नुमारे पास ही रखो अगर तुम इतने सही होते है तो मेरी wife मेरी बच्चे को तुम बचा ले थे उस दिन तुमने ट्राय भी नहीं किया था ये अपनी बच्ची और वाइफ मरने के लिए चौंग सुक को ही ब्लेम करता है अब हमें दिखता है कि ये सब पेनिसुला जा रहे है कोरिया का कोस्ट गार्ज होता है यहां उतरने के लिए इन्हें पर्मिशन नहीं देता पर वहाँ कोई भी नहीं होता इन गुंडों के आदमी इन्हें दो सैटलाइट फोन दे देते हैं ये जब सीटे में उतरते हैं तो ब्रीज गिरे हुए है पुरी सीटी तेहस नैस हो चुकी है जमीन पर रिखा होता है ये गौर्ड ने हमें भुला दिया है ये सब फिर वहाँ जाने के बाद इनमें से एक एक गाड़ी को स्टार्ट कर ले थी है ये जो आरत है ये पहले टैक्सी ड्राइवर हुआ करती थी इसे कहा से कहा जाना है ये सब मालूम होता है ये फिर ब्रीज पर एक ट्रक चेक करते है और उसमें कुछ भी नहीं होता चौण सुक सब को गाड़ी में बिठा कर ये ट्रक चेक कर रहा होता है जब अपने नाइट विजन गॉगल से यो देखते है तो यहाँ एक ग्लास के पीछे बहुत सारे जॉंबीज होते एक कुछ भी आवाज ना करे हुए वह आसे जल से निकल जाता है थोड़ा आगे जब वो पोहुचते और एक ट्रक उन्हें मिल जाता है जब एक चेक करते हैं तो इसमें बहुत सारे पैसे पड़े हुए होते यह सब खुश हो जाते हैं जॉंबी इसे काटने के लिए पगड़ता है पर जॉंग सुंग इसे बचा लेता है इसे बचाते वक्ती इस गाड़ी का हौन बच जाता है रात में जॉंबी कुछ देख नहीं सकते पर इनके एर्स बहुत ही सेंसिटी होते हैं अब यह सब इस ट्रक के पास आने लग जाते हैं जॉंग सुक और उसकी पूरी टीम जल्दी से गाड़ी में बेटते हैं और वहां से निकल जाते हैं जब यह आगे ड्राइव करे होते हैं तो अचानक से इन पर फ्लेर गन चल जाती है यह जब फ्लेर गन चलती है तो जॉंबी को अब दिखने लग जाता है बहुत सारे जॉंबी's इनके कार की तरफ बढ़ने लग जाते हैं इनके पास एक ट्रक होती है और एक कार होती है जो कार होती है इसका एक्सिटन हो जाता है सब जॉंबी इन पर अटाइक कर लेते है जॉंबी ट्रक से बाहर निकल जाता है और वो देखता है कि सब पर अब जॉंबी अटाइक हो चुका है इसके पास एक गन होती है तो सब को इससे मार रहा होता है यह जौंबी अब इसे मारने बाले होते है, तब ही एक कार आ जाती है, इसमें दो छोटी लड़किया होती है, इससे कहती है कि आगर दुम्हें जिना रहना है तो जल्दी इसे कार में बैट जाओ जौन सुक कार में बैठता है और देखता है कि उसके जो सब फ्रेंड्स है उसका प्रदरिन लौ था इस पर जॉम्बिज ने अटाइक कर दिया है और यह सब मर गए है अब कार में यह जो दो लड़ गया है यह दोनों सिस्टर से बड़ी सिस्टर का नाम जुनाय है और छोटी जॉम्बिज होते है जो शोडी सिस्टर है इसके पास एक रिमोट कंट्रोल कार होती है जिस पर साउंड भी लगाय हुआ होता है यह फिर अपनी रिमोट कंट्रोल कार निकालती है और जॉम्बिज की तरफ भेजती है इस कार का पीचे सब जॉम्बिज करने लग जाते है औ फ्लेयर गन जॉंग सू के गाड़ी पर चलाई थी, यह इनी लोगों ने चलाई थी, यह यही परिंसुला में रहते हैं, और सब जगा जाकर वहाँ से सप्लाइज लेकर आते हैं, इस ट्रक में भी सप्लाइज के लिए वो वहाँ आते हैं, जिस तरह से यूजीन ने सब जॉं इसको मार देता है, अब जो ट्रक है, इसको लेकर सार्जण जहाँ रहते हैं, यहा वो आ जाता है, नेकशल में हमें दिखता है, कि जॉंसुंग इन दोनों लड़कियों के साथ, वह जहाा रहती है, यह आ चुका है, यह दोनों लड़कियां में ग्रेंड़ और इनकी मदर, इनके साथ रहती है यह जो grandfather थे इन्होंने इन लड़कियों के city में जाकर एक battery जराने के लिए बोला था इनका जो radio है यह फिर से वो चलाना चाते है अगर radio फिर से start हो गया तो उन्हें यहाँ से बचाने के लिए वो help मंगवा सकते है जब मदर यहाँ थी है तो जौंग सुक से वो पूछती है कि तुम कौन हो यह सब कुछ उन्हें बता देता है मदर भी बाहर गई थी और उसने उनके radio के लिए battery लाई है grandpa का radio स्टार्ट हो जाता है और उसके जो superior होते है इनसे वो contact कर लेते है इनके लिए help अप आने वाली है इन्हें यहाँ से वजाय जाएगा अब next in में हम दिखता है कि sergeant उसका जो camp होता है वहाँ पर वो truck लेकर आता है यह जो truck है खाने की supply से भी भरा हुआ होता है अब इन्हें एक मांद के लिए खाने की कोई भी जिन्ता नहीं होगी यह आपर खाना distribute करने के लिए जो इंचाज होता है यह वो देखता है और खूश हो जाता है sergeant कहता है कि अब मैंने इतना बड़ा truck लाया है मुझे tuna खाना है यह खाने का इंचाज उसे मना कर देता है यह कहता है कि captain की permission की बिना मैं कुछ भी तुम्हें नहीं दे सकता इनका जो boss होता है इसका नाम captain saw होता है sergeant फिर इस पर चीर जाता है और उसे डराता धमकाता है जब इट रेक ओपन करते है तब इन्हें john sook का ब्रदर इनलो मिल जाता है यह actual में इस truck में छुप गया था यह इसे कैदी बना लेते है और आखाडे में इसे भेजने वाले होते है यह जो सब लोग है यह लोगों कैदी बना कर इन्हें आखाडे में भेजते है और वहाँ जॉंबी इनकी पीछे लगा देते है इनके लिए एक इंटरेनेर्मेंट ही होता है यहाँ बरत john sook के ब्रदर इनलो को वो उस पर नंबर वेगरा पेंट करकर वो उस आखाडे में भेजने वाले होते है जॉन सुक जब मदर को सब कुछ समझाता है क्यों वो इस काम के लिए आया हुआ है तो मदर कहीती है कि हमें बजाने के लिए कोई नहीं आया पर पैसो का सवाल आ गया तो सब कुछ लोग यहां आ गए वो उसे यहां मिल्टरी के जो लोग है इनके बारे में भी इन्फोर्मेशन देती है यानि कि मिल्टरी के लोग सारजन, कैप्टन साव यह सब आउट आप कंट्रोल हो चुके इनने जो भी लगता है यह वो करते है नेक सिमय में दिखता है खाने का जो इन्चाज था वो कैप्टन साव के पास आ जाता है कैप्टन साव जिना नहीं चाता उसके हालाग उसे बुरे लगते है तो वो सुसाइट करने माला होता है तब यह फूड का इन्चाज उसे रोक लेता है यह उसे कहता है कि हमें एक ट्रक मिली है यह जो इन्चाज था इसने ट्रक में बहुत सारे पैसे देख लिये यह एक बैग साव को दिखाने के लिए लेकर आता है साव जो भी से देखता है तो उसमें एक सैटेलाइट फोन भी उसे मिलता है अब साव इसमें इंट्रेस्टेर हो जाता है इसके पास अगर सैटेलाइट फोन है तो दूसरे लोगों से कॉन्टेक कर सकता है help भूलवा सकता है जो इस phone से call करता है तो वहाँ से गुंडे के जो लोग होते हैं ये बात करने लग जाते हैं ये उनसे कहता है ये मेरे पास सब पैसे है जो deal जॉंग सुक को उन्होंने दी थी यानि कि अगर वो पैसे लेकर आए तो हाप उन्हें वो दे दीगा यही डिल वो कैटन साओ को भी दे दे कैटन साओ ने अगर वो पैसे उन्होंने लोटा दिये तो उसे 50% मिलने वाले है पर कैपटन साओ को वहाँ से निकल सकता है यही बड़ी बात होती है इसके बात हमें दिखता है कि आखाडे में जॉंग सुक के ब्रदर इन लोग को भेज दिया जाता है यहाँ जॉंबी इसकी पीछे पड़ते इनसे वो लड़ता है और इसके बाद वो फेसे अंदर आ जाता है यह अपनी जान बचा कर अब बच चुका होता है इसके साथ 24 सब लोग थे इनमें से बहुत ही कम अब बचे हुए है जॉंग सुक ने अब इन सब लोग को बताए हो होता है कि उन्हें लेने के लिए शिप आने वाली है यह सब डिसाड करते है कि उस शिप के पास ही अब जाएंगे इनका प्लान होता है कि अब ये फिर से होंग कॉंग जाने वाले हैं अब जो सुबह हो चुकी है तो दिन ये ट्रैवल नहीं कर सकते हैं ये रात में जाने वाले होते हैं जॉन सुख जुनाय को थेंक्यू कह रहा होता है तो वो कहती है कि यूजिन ने तुम्हें बचाने के लिए मुझे कहा था अगर मैं नहीं करती तो वो रोने लग जाती यूजिन बहुत ही स्वीट लड़की होती है ये सब अब अपना सामान पैक कर रहे होती है जॉन सिक फिर मदर के पास जाता है वो कहता है कि मैंने तुम्हें पहले देखा था तुम रस्ते पर हेल्फ मांग रही थी मदर के दिये कि तुम गेल्टी महसूस मत करो वहाँ से 51 कार्स गई थी वहाँ में से उसमें से कोई भी नहीं रुका था यज़ो तुम्हें गल्टी महसूस होई रहा होगा तो मेरी डॉटरस को तुम हेल्प करना यह सब लोग फिर रात में निकलते हैं एक जगा पर आने के बाद मदर अपनी डॉटरस से कहती है कि तुम अब यही रुखना मैं थोड़ी देर बाद वापस आ जाओंगे और सब लोग शिप में चले जाएंगे अब इनका प्लान हता है कि जौंग सुक और मदर यह दोनों मिल्टरी के कैमप पर जाएंगे जो सैटलाइट फोन था यह ट्रक में था इस ट्रक को ढूंगर वो सैटलाइट फोन और पेसे लेकर आएंगे यानि को कांटेक्ट भी कर सके और पेसे देखकर वहाँ से सही से रहे भी सके अब यह दोनों निकल बढ़ते हैं कैप्टन साओ अब यहाँ से निकलने वाला है तो बहुत ही खुश है सब लोग के केता है कि आज तुमारी आखरी रात है इस तरह से तुम आज रात को जी हो जब साजन यह देखता है तो साजन को पता जाजाता है कि यहाँ कुछ ना कुछ तो गरबड़े कैप्टन साओ के ऑफिस में चला जाता है यह साओ सो पुशता है कि अचानक तुम इतने जेनरेस कैसे हो गए साओ से समझाता है कि एसा कुछ भी नहीं है वहाँ फिर जो food का इंचाज होता है वो आजाता है, साजन और भी इन पर अब pressure बनाता है, इसे पताता है कि यहाँ कुछ ना कुछ तो हो रहा है, पर वो अपना mood change कर लेता है, Captain साओ उसे मारने वाला होता है, पर इसने अमना mood change कर लिया है, तो यह वहाँ से चला जाता है, कि वो फोन का है, यह इने सब कुछ बता देता है, जॉंग सूग को यहाँ पता चल जाता है, कि उसका ब्रदर नी लौँ है, यह अभी भी जिन्दा है, अब अपने ब्रदर नी लौँ को बचाने के लिए जॉंग सूग वहाँ से चला जाता है, मदर ने food इंचाज वाले प ब्रदर नी लौँ अब फिर से अकाडे में होता है, फिर से जॉंबिस के साथ इसकी fight हो रही होती है, तब जॉंग सूग वहाँ पहुचाता है, सब जॉंबिस को मारता है, यह जो सब लोग है साजन और उसके आदमे अब जॉंग सूग के पीछे पड़ जाते है, जॉंग स लिखता है कि कैप्टन साओ को मदर ने उड़ाया था, पर वो अभी भी जिन्दा है, जॉंग सूग और मदर अब यहाँ से जल्दी से निकल पड़ते है, साजन और इसकी टीम भी इनका पीछा करने लग जाती है, इन पर गोलिया चला रही होती है, जो दोनों सिस्टर्स थ यहाँ पर कैप्टन मर जाता है, यह सब अब पोर्ट पर आ जाते हैं, इने रहने के लिए शिप आने वाली होती है, हमने देखा था कि कैप्टन साओ अभी भी जिन्दा है, यह इनका पीछा कर रहा था, इनकी कार को यह अपनी कार टागरा देता है, यह जुनाय को पकड़ लेता है और उस पर गन लगाता है जुनाय को बचाने के लिए यूजीन अपनी रिमोट कार चलाती है वो अपनी रिमोट कंट्रोल कार से कैप्टन साव को किरा देती है यह जब हो रहा होता है तो मदर अपनी गन जब पकड़ रही होती है जब उस पर कैप्टन साव गोली चल इसने पहुच जाने के बाद सब गुंडे लोग वहाँ थे और इससे वो पैसे वेगरा सब कुछ ले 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 थे कैप्टन साओ बहुत ही खुश हो जाता है क्योंकि वो अब बच चुका है यह अब हसने लग जाता है तब गुंडों में से एक आदमी इस वर बहुत सारी गुलिया चलाता है और इसे मार देता है कैप्टन साओ जब शिप पर बहुत चुका था तो उसने बहुत सारा साउंड क्रेट किया है जो सब जॉंबिस इस एरिया में थे वह सब अब शिप में खुश जाते हैं इन कुंडों को यह सब जॉंबिस मार देते हैं अपने ग्राणपा को मरतावा दिखकर यह दोनों लड़किया रहने लग जाती हैं मदर को भी बहुत ही रोना आता है हमें दिखता है कि ग्राणपा ने अपने सुपियर से कॉंटेक किया था इनने रेनी के लिए एक स्पेशल हिलिकॉप्टर यहां आया हुआ है यह सब लोग अब हिलिकॉप्टर तक नहीं पोछ सकते वह बहुत सारे जॉंबिस यहां होते हैं इन जॉंबिस को डिस्टाइक करने के लिए कोई तो चाहिए होता है मदर जॉंग सुक से कहती है कि तुम मुझसे वादा करो कि मेरी जो लड़किया है इनका तुम अच्छे उसे खयाल रोखोगे वो अब अपने आपको सैक्रिफाइस करने वाली होती है मदर फिर सब जॉंबिस को मारने लग जाती है जब हिलिकॉप्टर रुखता है तो जॉंग सुक और दोनों लड़किया हिलिकॉप्टर में बेट जाते है मदर इन लोगों को कवर देती है ये दोनों जॉंग सुक से कह रही होती है कि प्लीज मदर को बचा लो कर सकता है वो फिर हिलिकॉप्टर से बाहर निकलता है बहुत सारी गुलिया जॉंबिस पर चलाता है जब मदर इस सुनती है तो वो भी अब लड़ने लग जाती है अपने आसपास जो सब जॉंबिस होते इनको मार कर भागते भागते वो अब हिलिकॉप्टर में बहुत ज़ाद है ये सब लोग बच चुके है मदर अपने बेटियों को हग कर ले थी और कहती कि सब ठीक है इनने बचाने के लिए हिलिकॉप्टर में जो औरत आई हुई होती है वो कहती अब तुम सब लोग सेफ हो अब वो जहाँ जाने वाले है या कोई भी वाइरस विगरा नहीं है अब वो अच्छी तरीके से लाइफ जी पाएंगे जौंग सुक ने भी पास में जो गलती की है उसने वो सुदार ली है अब जो गलती करने वाला था उसने वो नहीं की है वो आखरी दम तक लड़ता रहा है इस मूवी के फर्स पार्ट का हैपी एंडिंग नहीं हुआ था इसे तरह से इस मूवी का भी साड़ी एंडिंग होगा ऐसा हमें लगता है पर इसके बाद एक हैपी एंडिंग मूवी है हमें देखर जाती है अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुईज लेकर नात रहत हूँ तो प्लीज इस चानल के सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इडिवेशन आइकोन दोने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूरी के साथ तब तक के लिए थैंक यू और आप अपने आपका खैल रखिया